प्लस टीवी के पॉपुलर सीरियल swaran ghar में आने वाला है ट्विस्ट, आखिर क्या, चलिए जानते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं bollywood spy. वेल, जैसा कि हमने अब तक एपिसोड में देखा है कि कंवलजीत को ये तो एहसास है ही कि उनके तीनों बेटे नालायक हैं और ना ही तो वो इंजेक्शन भेजने वाले हैं, ना ही यूएस की टिकट, जो कि वो लोग वहां पर जाकर अपना ट्रीटमेंट करवा सकें। वेल, लेकिन इस बात से स्वर्ण अनजान है, लेकिन धीरे-धीरे उसे भी एहसास हो रहा है कि उनके बेटे क्या कर रहे हैं उनके साथ। वेल, शो का नया प्रोमो सामने आ चुका है और हम प्रोमो में देख रहे हैं कि यहाँ पर किरण की माँ फोन करती है और कहती है कि अगर कंवलजीत ने उस घर को बेच दिया, swaran ghar को बेच दिया, तो समझ लो तुम तीनों भाई के हिस्से में कम से कम पाँच-पाँच करोड़ तो आने ही हैं और तेरे हिस्से में तो पाँच छह करोड़ आने ही हैं। ये सुनकर किरण जो है नकुल को कहती है कि अगर घर बेच दिया तो हम सबके पास कम से कम पाँच-पाँच करोड़ तो आ ही जाएंगे। वहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि स्वर्ण का बर्थडे होता है और यहाँ पर कंवलजीत कहते हैं कि आज मैं ऐसा हो गया हूँ कि तुझे मैं बर्थडे पर कुछ गिफ्ट भी नहीं दे पा रहा हूँ। तभी यहाँ पर स्वर्ण कहती है, आपने दिया ना मुझे गिफ्ट, तीन बच्चे और ये प्यारा सा घर, हमारा swaran ghar. वहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि घर खरीदने वाले आए होते हैं और फिर स्वर्ण पूछती है कि आप लोग कौन हैं और किस लिए आए हैं। यहाँ पर वो लोग बताते हैं कि मैं घर खरीदने आया हूँ, मैं घर देख रहा हूँ। और तभी यहाँ पर स्वर्ण पूछती है, हम लोग तो घर नहीं बेच रहे हैं, किसने आपको कहा? और तभी यहाँ पर बिल्डर सर ये बताते हैं कि मैं आपके बेटे से ही पूछकर यहाँ पर आया हूँ, क्योंकि आपके बेटे लोग ही आपका ये घर बेच रहे हैं। ये सुनकर स्वर्ण हैरान हो जाती है। अब ऐसे में देखना यह है कि अपने तीनों नालायक बेटे की सच्चाई क्या स्वर्ण के सामने आ पाएगी? क्या स्वर्ण को एहसास होगा कि जिनको इन्होंने पाला पोसा और इतना बड़ा किया, वही बच्चे आज उनको दगा दे रहे हैं, उनको अकेले कर रहे हैं। वेल, आने वाला ट्रैक जो है काफी ज्यादा ट्विस्ट एंड टर्न्स से भरा होने वाला है। तो आप अपकमिंग ट्रैक के लिए कितने एक्साइटेड हैं, आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।